Hello friends, welcome to our YouTube channel. स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं जामुन से होने वाले फ़ायदों के बारे में। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो में जो पौधा आपको दिखाई दे रहा है यह जामुन का पौधा है। हालांकि इसके जामुन अभी पके नहीं हुए हैं। अब जामुन के रस का उपयोग पिंपल्स यानी मुहासों को कम करने में कर सकते हैं। इसके लिए आपको जामुन या इसकी पत्तियों के रस को त्वचा पर लगाना होता है। ऐसा करने से आपको पिंपल्स में निश्चित रूप से फ़ायदा होगा। आँखों की बीमारी के लिए भी आप जामुन का सेवन कर सकते हैं। आँखों की संबंध आँखों से संबंधित कई प्रकार के विकार जैसे कि आँखों का दुखना हो गया या आँखों का लाल होना, इसमें आप जामुन का इस्तेमाल कर सकते हैं। जामुन के 15 से 20 कोमल पत्तों को 400 मिली पानी में पका लें और जब यह काढ़ा एक चौथाई बच जाए तो इसको इससे आँखों को धोएं। ऐसा करने से निश्चित रूप से फ़ायदा होगा। कभी-कभी घाव हो जाने पर या अन्य कारणों से कान से पस निकलने लगता है। इसके लिए आप जामुन की गुठली को शहद के साथ घोट लें और इसकी एक एक दो दो बूंद को कान में डालें। ऐसा करने से कान का बहना बंद हो जाता है। दांत संबंधी किसी भी समस्या में जामुन फ़ायदेमंद होता है। जामुन के पत्तों की राख बना लें। इससे दांत और मसूड़ों पर मलने से दांत और मसूड़े मजबूत होते हैं। जामुन के पके हुए फलों के रस को मुंह में भरकर अच्छी तरह से हिलाकर कुल्ला करने से पायरिया ठीक हो जाता है। अक्सर खान पान में बदलाव होने पर मुंह में छाले होने लगते हैं। जामुन के पत्तों के रस से कुल्ला करने पर मुंह के छालों में लाभ होता है। इसके अलावा अगर आप 10 से 15 मिली जामुन के फल का रस नियमित रूप से सेवन करते हैं तो यह गले के रोग में भी निश्चित रूप से फ़ायदा करता है। यदि किसी व्यक्ति को बार बार दस्त की समस्या है तो 5 से 10 मिली जामुन के पत्तों का रस बना लें। इससे 100 मिली बकरी के दूध के साथ मिलाकर पिए। ऐसा करने से दस्त में निश्चित रूप से फ़ायदा होगा। बार बार उल्टी होने पर आम तथा जामुन के कोमल पत्तों को समान मात्रा में मिला लें और इसमें 400 मिली पानी में पकाएं और जब काढ़ा एक चौथाई बच जाए तो इसको ठंडा करके पिएं। इससे उल्टी आना बंद हो जाता है। पीलिया होने पर भी आप जामुन का सेवन कर सकते हैं। जामुन के 10 से 15 मिली रस में 2 चम्मच शहद मिलाएं और इसका सेवन करने से पीलिया, खून की कमी यानी कि एनीमिया की शिकायत और रक्त विकार में निश्चित रूप से फ़ायदा होता है। पथरी या किडनी स्टोन होने पर भी आप जामुन का सेवन कर सकते हैं। पके हुए जामुन के फल को खाने से पथरी गलकर बाहर निकल जाती है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मैंने आपको बहुत ही सारी नई जानकारी दी है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों और परिवार के लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें। Thank you for watching video. Thank you very much.